नमस्कार दोस्तों रीतु किचन में आपका स्वागत है आज हम रुमाली रोटी बनाएंगे ये मैदा है 100 ग्राम ये नमक है ये दो चमश फॉर्चून है ये दूद है नमक और फॉर्चून को हम इसमें डालेंगे अच्छी तरह मिलाएंगे और दूसरे आटा गूंदेंगे इस तरीके से गूंद के रखेंगे इसे 15 मिनिट के लिए रख देंगे पानी लेंगे उसमें नमक डालेंगे एक तमश मैदे की लोई बनाएंगे रोती के आटे से इसको थोड़ा धीला लेना है अच्छी मैदा लगाएंगे और इसे पत्ला पत्ला बेलेंगे यह नमक का पानी और कडाई के डालेंगे रोटी को इस तरह लखेंगे लपेटेंगे हल्का हल्का इसको सेखेंगे साफ को प्रेशे इस तरीके से शेखेंगे इसको हल्का हल्का इसको पर्टेंगे रोटी हमारी तयार हो चुकी है इस तरीके से बनाते जाएंगे फिर इसको इस तरह के से लपेटेंगे इस तरह से लपेटेंगे रोमाली रोटी बनके हमारी तयार है और बहुत अच्छी बनी हुई है यह यह बार जरूर ट्राय करें अगर आपको मेरी रेशेटी पसंद आई हो तो लाइक करें कमेंट करें सब्सक्राइब करें थैंक्यू आप रोमाली रोटी को किसी के साथ भी खा सकते हैं शाई पनीर, कोर्मा, कडाई पनीर